दोस्तों इस दुनिया में कई सारी अजीबो गरीब चीजें हैं जिने हम इंसान आज तक एक्स्प्लेन नहीं कर पाएं हाला कि इंटरनेट पर पोस्ट करी गई जादतर ऐसी वीडियोस फेक होती हैं मगर आज की इस वीडियो में हम आपको असमान में हुई कुछ सची वह अजीबो गरीब घटनाओं के बारे में बताएंगे जिनें देखकर आपके होश उड़ जाएंगे तो आप इस वीडियो को पुरा अंतक्त जरूर देखना दोस्तों ये वीडियो कोलंबिया में फिल्माई गई है और ऐसा प्रतीत होता है मानों कि ये कोई भूत हो जो कि लाइट की वज़ा से हमें दिख रहा हो वहां के लोग इसे भगवान चीजस मानते हैं और इसकी पूजा करते हैं इस वीडियो में आप देख सकते हैं कि सारे लोग बहुत ही एकसाइटेड हैं और उन्हें इस चीज़ पर विश्वास करना मुश्किल हो रहा है मुझे तो ये बहुत ही इंट्रेस्टिंग लगता है नमबर टू लोग बोलते हैं कि ये एक बायोलोजिकल एंटिटी है जो कि अलग दुनिया से आई है कुछ अन्य लोग मानते हैं कि ये दूसरी दुनिया का साफ है जो कि गिर के धर्ती पर आ गया है ये बहुत ही लंबा और डार कलर का है हाला कि इस चीज के बारे में हमारे पास जादा जानकारी नहीं है नमबर थ्री दोस्तों ये बहुत ही अजीब सी वीडियो है जो कि असमान की बहुत खौफनाग घटना को कैप्चर करती है कुछ लोग इसे एक उड़ता हुआ साब मानते हैं लेकिन असल में ये कोई unknown flying object है ये चीज बहुत ही बड़ी है और इसे ठीक से zoom करने पर ही देखा जा सकता है अब ये चीज है क्या ये कोई भी नहीं जानता फिरेंट्स इस वीडियो में हमें light के सीधी रेखाएं आसमान में जाती हुई दिखाई देती है हाला कि इस वीडियो की हमारे पास जादा जानकारी तो नहीं है मगर इतना तो साफ है कि ये beam of light सूरत से तो नहीं निकल रही है अब ये क्या है ये कोई भी नहीं जानता ये अनेक्स प्रेंट्स वीडियो बहुती इंटरेस्टिंग है ये beams आखिर originate कहां से हो रही है ये बात अभी भी एक mystery है प्रेंट्स से clouds बहुती mysterious है लेकिन साथ ही साथ ये बहुत खुबसूरत और unique भी है इन्हें मम टास्क्लाउट्स के नाम से भी जाना चाता है और ये बहुती rare होते है कुछ लोग इन्हें दूसरी दुनिया से आये बादल भी बोल देते है मजा की बात करें तो मुझे तो ये गोबी जैसे दिखाई देते है आप अपनी राय कॉमेंट सेक्शन में जरूर बताएं फ्रेंट्स दुनिया के कई अलग-अलग हिस्सों में ब्लैक बीम्स को रिकॉर्ड किया जा रहा है कुछ लोग इसे शैतान का डंडा मानते है आपको बता दें कि ये वीडियो इड्री में फिल्माया गया है ये शक्स उस टाइम काड़ी चला रहा था और उसने अपने मुबाइल के कैमरे से इसे रिकॉर्ड किया है अब ये डार्क मिस्टीरियस बीम क्या थी और ये अलग-अलग जगाओं पर अचानक क्यों दिखाई दे रही थी ये कोई नहीं जानता वेग्यानिक भी इंडार्क बीम्स को एक्स्प्लेन नहीं कर पाए है दोस्तों आप क्या सोचते हैं इसके बारे में हमें कॉमेंट करके जरूर बताएं वैसे तो ये वीडियो सिर्फ 5-6 सेकेंड का ही है मगर इसे देखकर ऐसा लगता है कि ये किसी मूवी का क्रियेचर आसमान से जमीन पर आ गया हो दोस्तों आप अपनी राये हमें नीचे कॉमेंट करके जरूर बताएं दोस्तों साइबीरिया में पोलर स्ट्राइटसफेरिक क्लाउड्स को देखा गया असान बाशा में अगर हम आपको बताएं तो ये रेंबो की रंग के बादल होते हैं जो की बहुती डरावनी फॉर्मेशन में गटित होते हैं जैसा कि आप देख सकते हैं ये त्रिश्य बहुती सुन्दर वख खतरनाक है हाला कि कुछी देर में ये बादल वापिस नॉर्मल हो जाते हैं दोस्तों इस वीडियो को यूट्यूब पर पोस्ट किया गया था जिसका टाइटल टू मिस्टीरियस डार्क संज इन दस काय था इस वीडियो में साफ देखा जा सकता है कि एक ही साथ दो सूरज आसमान में चमक रहे हैं जिस शक्स ने इस वीडियो को अफलोड किया था उसका कहना था कि वो समझ नहीं पा रहा था कि आखिर ऐसा हो कैसे सकता है कुछ लोग बोलते हैं कि सच में वहाँ दो सूरज ही थे हाला कि कुछ दूसरे लोग ये बोलते हैं कि कुछ न कुछ मिस्टीरियस फिनॉमेन आसमान में कटिद हो रहा है आपका क्या सोचना है इस बारे में हमें नीचे कॉमेंट करके जरूर बताएं नमबर टैन फ्रेंट्स फिनलैंड के बीच पर आसमान में एक वेव दिखाई देती है मगर देखते ही देखते ये आसमानी वेव पूरे बीच के उपर आ जाती है और बीच पर अचानक अंधेरा हो जाता है कुछ लोग बोलते हैं कि ये एक मॉडिफाइड वेदर है जिसे कंप्यूटर ग्राफिक्स की मदद से बनाया गया है लेगिन कुछ अन्य लोग मानते हैं कि ये बिलकुल नैचुरल है पीच पर बिजली भी कड़कती हुई देखी जा सकती है